बाइबल में से Old testament के पहले तीन पार्ट्स को मैंने Cover किया, दो वीडियोस आपके साथ शेयर की। आपने उन वीडियोस को देख लेना, नहीं देखा तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में भी डाल दूंगा, आप उन वीडियोस को देख लेना। दोस्तों, आज इस वीडियो में बाइबल में से Old testament के पार्ट नंबर फोर को Cover करूंगा। दोस्तों, इस पार्ट में ये दो हिस्सों में बांटा हुआ है, Major Prophets और Minor Prophets. तो Major Prophets में जो बुक्स हैं उनमें लिखा है, इसमें ईसाई किताब में लिखा है, ईश्वर ईसाई नाम के प्रॉफिट को इज़राइल भेजता है और संदेश भिजवाता है कि पाप करने वाले जजमेंट के लिए तैयार रहें। आगे Jeremiah में लिखा है, ईश्वर Jeremiah नाम के प्रॉफिट को इज़राइल भेजता है, जो बताता है कि बेबीलोन उन पर हमला करने वाला है, लेकिन कोई भी उसकी बात नहीं मानता। आगे Lamentations में लिखा है, इस बाग में बेबीलोन के इज़राइल पर हमले के बारे में बताया गया है, जिसमें जेरूसलेम को नष्ट कर दिया गया था। आगे Ezekiel में लिखा है, ईश्वर Ezekiel को लोगों के पास भेजता है, जो उन्हें बताता है कि उन्होंने क्या गलतियां की हैं और उन्हें कैसे सुधारा जा सकता है। आगे Daniel में लिखा है, Daniel नाम का एक व्यक्ति फिर से इज़राइल में शांति बहाल करता है। वह बेबीलोन और पर्सिया में मंत्री बन जाता है। अब इस Part 4 में जो दूसरा हिस्सा है, दूसरा भाग है Minor Prophets, उसमें जो बुक्स हैं वो हैं, सबसे पहले Hosea किताब में लिखा है, Hosea नाम का एक आदमी एक वैश्या से शादी कर लेता है। वह उसे छोड़कर चली जाती है। वह उसे दोबारा पाने की कोशिश करता है। इज़राइल के लोगों ने फिर से धर्म के मार्ग पर चलना छोड़ दिया था। आगे Joel में लिखा है, लोगों को सज़ा देने के लिए गॉड इज़राइल में लोकस्ट भेज देता है, जिससे वहाँ अकाल फैल जाता है। आगे Amos में लिखा है, Amos नाम का चरवाहा नॉर्थ इज़राइल में हो रहे अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठाता है। आगे Obadiah में लिखा है, Obadiah पड़ोसी राज्य बेबीलोन में संदेश लेकर जाता है कि जेरूसलेम को नष्ट करने के लिए गॉड उन्हें दंडित करेगा। आगे Jonah में लिखा है, Jonah नाम का प्रॉफिट ईश्वर की आज्ञा का पालन नहीं करता, इसलिए उसे एक मछली निगल जाती है। वह ईश्वर से माफ़ी मांगता है और बच जाता है। फिर वह निनीवे शहर में ईश्वर का संदेश लेकर जाता है। आगे Micah में लिखा है, Micah इज़राइल और जुदा के राजाओं से मिलता है और उनके द्वारा किए जा रहे अन्याय के बारे में बात करता है। वह उनसे कहता है कि अपनी भूल सुधारें, नहीं तो एक दिन गॉड खुद वहाँ पर शासन करेंगे।
आगे Nahum में लिखा है, Nahum नाम का प्रॉफिट निनिवे के लोगों को बताता है कि किस दिन वहाँ गॉड द्वारा जजमेंट होगी। आगे Habakkuk में लिखा है, ईश्वर जुदा में हिंसा फैला देता है। Habakkuk गॉड से रिक्वेस्ट करता है कि हिंसा रोक दे, लेकिन गॉड कहते हैं कि यह उनके कर्मों की सज़ा है। आगे Zephaniah में लिखा है, Zephaniah के द्वारा गॉड इज़राइल के लोगों को संदेश भिजवाता है कि जुदा की तरह उनकी और दूसरे राज्यों की भी जजमेंट होगी और उसके बाद गॉड वहाँ शांति और नए राज्य की स्थापना करेंगे। आगे Haggai में लिखा है, Haggai नाम का एक व्यक्ति जेरूसलेम के बर्बाद हुए टेम्पल को फिर से बनाने के लिए लोगों को काम पर लगाता है। आगे Zechariah में लिखा है, प्रॉफिट Zechariah लोगों से कहता है कि धर्म के मार्ग पर चलें। आगे Malachi में लिखा है, ईश्वर इज़राइल के लोगों को माफ़ करता रहता है, लेकिन वे उससे दूर होते जा रहे थे। गॉड एक प्रॉफिट Malachi को भेजता है जो लोगों को ईश्वर की तरह ईश्वर की तरफ मुड़ने के लिए प्रेरित करता है। तो दोस्तों, ये था सब Old testament के सभी चार पार्ट्स जो अभी तक हम जान चुके हैं। अब आगे नेक्स्ट वीडियो में हम न्यू टेस्टामेंट पर बात करेंगे। न्यू टेस्टामेंट को Cover करूंगा, उसमें भी जो इसके पार्ट्स हैं उन्हें Cover करूंगा, जल्दी ही आपके साथ शेयर करूंगा। दोस्तों, आप प्लीज़ इस वीडियो को एक छोटी सी रिक्वेस्ट लाइक कर दीजिए, क्योंकि इसमें मेहनत बहुत लगती है और यही मेरी मेहनत का फल होता है। कमेंट करके बता सकते हैं अगर आप अपनी कोई राय देना चाहते हैं या आने वाली वीडियोस किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं। मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। शेयर कीजिए इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ, ताकि उन्हें भी बाइबल के बारे में पता चल सके। फाइनली इस वीडियो को आप YouTube पर देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिए। नोटिफिकेशन बेल प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लीजिए, इससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। Facebook पर देख रहे हो तो पेज को फॉलो कर लीजिए। मैं जल्दी मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.